Which one of the following is a critique of theory of multiple intelligences? मतलब इनमें से कौन सा एक, कौन सी एक आलोचना है गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत की, ठीक है। क्रिटिक मतलब आलोचना है किसकी, आलोचना मतलब कुछ एक नेगेटिव पॉइंट इस थियरी के बारे में माना जाएगा किसको, मल्टीपल इंटेलिजेंसेस यानी आठ प्रकार की बुद्धि को हम कंसीडर कर रहे हैं। बी डी मिक्स्ड आंसर आ रहे हैं। आंसर जो होगा इसका वो होगा A option, multiple intelligence are only the talents present in intelligence as a whole. Question number two है which one of the following pair is least likely to be a correct match. मतलब कि इनमें से जो ये सारे पेयर्स दिए हैं इनमें से कौन सा एक ऐसा होगा जो सबसे कम सही हो सकता है, मतलब least likely to be a correct match, सबसे कम सही आप किसको कहेंगे, बताएं एक बार। कई लोग ऑप्शन में लगा रहे हैं बी कैसे हो सकता है। वाइगोत्स्की तो कहते ही हैं कि इनिशियली शुरुआत के डेढ़ दो साल तक क्या है, थॉट अलग है और लैंग्वेज अलग है, फिर बाद में जाकर के मर्ज होते हैं दोनों, ठीक। तो ये पैरेलल चलते हैं, ये बात तो सही है और पूछा है गलत क्या है, ठीक। चॉम्स्की भी जो कह रहे हैं यहाँ बात ठीक है, एक जनरेटिव ग्रामर है आपके ब्रेन में जो आपको मदद करती है रूल्स को जनरेट करने में। लैंग्वेज is contingent, ये भी बात सही है। स्टिमुलाई बात वाली जो बात है वो गड़बड़ है यहाँ, वो कहते हैं रीइंफोर्समेंट के थ्रू, इमिटेशन के थ्रू आप सीख सकते हैं अगर हम बात करें लैंग्वेज की बी एफ स्किनर को लेकर के, तो आंसर जो है वो डी सही हो जाएगा। फिर है question number three, features assigned due to social roles and not due to biological endowment are called. मतलब सामाजिक भूमिकाओं के कारण आपने कुछ भूमिकाएं बना दी, कुछ जिम्मेदारियां आपने सौंप दी, ना कि जैविक भूमिकाओं के आधार। सी ऑप्शन मतलब gender role stereotype, exactly. All of the following promote assessment as learning except, मतलब ये सभी जो हैं असेसमेंट एज लर्निंग को प्रमोट करते हैं किसी एक बात को छोड़ के। एक्सेप्ट का मतलब नॉट ही मान लिया करो, लीस्ट ही मान लिया करो, और आंसर कीजिए एक बार। डी होगा इसका आंसर। देखो लगातार बार बार हर बार आप सिर्फ टेस्ट करते रहें ये नहीं होगा इसका मेन मुद्दा, ठीक ठीक है। Which of the following will be most appropriate to maximise learning, इनमें से कौन सी एक चीज अप्रोप्रिएट या मोस्ट अप्रोप्रिएट होगी लर्निंग को मैक्सिमाइज करने के लिए, यानी लर्निंग आपकी ज्यादा से ज्यादा हो, इस चीज के लिए कौन सी एक बात सबसे बेहतर होगी, मोस्ट। देखो इसको ध्यान से पढ़ लिया करो, मोस्ट, लीस्ट, not, accept, इनको पढ़ करके नंबर बचाए जा सकते हैं पेपर में। तो मैक्सिमाइज कैसे कर लेते हैं लर्निंग को, आप कैसे कर सकते हैं मैक्सिमाइज लर्निंग को, तो इन चारों ऑप्शंस को देखते हुए एक ही भला ऑप्शन है यहाँ जिसको हम ए ऑप्शन कह सकते हैं। Teacher should identify her cognitive style as well as of her students cognitive style. भाई वो कैसे सिखा, सिखाना ज्यादा बेहतर सिखा सकती हैं और बच्चे कैसे ज्यादा बेहतर सीख सकते हैं, उनका क्या स्टाइल है। An inclusive school reflects on all the following questions except. एक इंक्लूसिव स्कूल, एक समावेशी स्कूल जहां हर तरीके के बच्चे को इंक्लूड किया जाना चाहिए। पांच नंबर का टॉपिक है सीटेट में, बदलता नहीं है कभी, पूछा जाएगा आपसे, बताइए। ऑल स्टूडेंट्स कैन लर्न ये माना जाता है। Do we work in teams to plan, ठीक है।
Do we properly segregate? Segregation is against the law of nature. मैंने जब भी जितनी भी बार आपको इंक्लूसिव एजुकेशन डिस्कस किया होगा, एक वर्ड कहा होगा सेग्रीगेशन, सेपरेशन, अलगाव, अलग थलग करना। सेग्रीगेशन और इंक्लूजन दो डिफरेंट वर्ड्स हैं। मतलब इंक्लूजन का मतलब है इंक्लूड करना, सेग्रीगेशन का मतलब है अलग थलग कर दो इनको, स्पेशल स्कूल में ही पढ़ा दो ना, अलग रखो इन्हें, ठीक। तो सेग्रीगेशन हम कभी नहीं करते इंक्लूसिव क्लासरूम में, हम सबको, सभी के लिए शिक्षा की बात होती है इंक्लूसिव क्लासरूम में। गिफ्टेड स्टूडेंट्स आर, यानी कि प्रतिभाशाली छात्र हैं, क्या हैं? देखिए एक बार, divergent thinker, exactly. Question number 8 है, the conclusion children can learn violent behaviour depicted in movies may be derived on the basis of the work done by which of the following psychologist. मतलब अगर मैं बात करूं तो एक कंक्लूजन है, यह निष्कर्ष निकलता है कि बच्चे वायलेंट बिहेवियर यानी आक्रामक व्यवहार को पिक्चर में यानी मूवीज में देख करके, फिल्मों में देख करके सीख सकते हैं। वायलेंट बिहेवियर मूवीज में देख करके बच्चे सीख सकते हैं आक्रामक व्यवहार। वो जो कबीर सिंह में मारधाड़ दिखाई गई है, हालांकि वो 18 अबव के लिए कर तो देते हैं, बट इंडिया में सब कुछ तो अवेलेबल हो ही जाता है, ठीक। तो उससे बच्चे आक्रामक व्यवहार सीख सकते हैं। ये बात कौन सी एक थियरी कहेगी या कौन व्यक्ति कहेंगे?
ठीक है,
बेंड्यूरा कहेंगे, एग्जैक्टली बेंड्यूरा कहेंगे, जो कि यहाँ ऑप्शन में दिख नहीं रहे हैं, सी ऑप्शन, ठीक, एल्बर्ट बेंड्यूरा। एल्बर्ट, देखिए एक बार क्वेश्चन नंबर 9 है, if students repeatedly make errors during a lesson a teacher should. अगर बच्चे जो हैं वो लगातार क्या हैं, गलतियां कर रहे हैं किसी एक काम को, किसी एक लेसन को करते हुए, देखो गलतियों से एक क्वेश्चन आपका जरूर आता है, गलतियों से एक क्वेश्चन जरूर आता है, मतलब एरर्स से एक क्वेश्चन जरूर आता है, और ये आपकी बिल्कुल कॉमन सेंस पर बेस्ड होता है, इसमें आपको कोई थियोरी पढ़ने की जरूरत नहीं होती। अगर मैं बात करूं, एक एक बच्चा है जो रिपीटेडली एक लेसन को करते हुए गलतियां करता है, इसका मतलब है कि आपको अपनी इंस्ट्रक्शन में यानी अपने मेथड में थोड़ा बहुत परिवर्तन करने की जरूरत है। जो टास्क आप उसको दे रहे हैं उसको थोड़े नए तरीके से या कुछ और टास्क दे के देख लो, या टाइम टेबल और सिटिंग अरेंजमेंट आगे पीछे कर लो, उस बच्चे को आगे बिठा लो या किसी ऐसी जगह बिठाओ जहां वो कंफर्टेबल हो। टाइम टेबल में थोड़ा बहुत चेंज कर लो, उसको थोड़ा ज्यादा समय दे दो, कई बार फ्लेक्सिबिलिटी ला सकते हो, ठीक है। तो आप खुद में चेंज करने की बात करते हैं, ना कि बच्चे में। क्वेश्चन नंबर 10 है, following are some techniques to manage anxiety due to anxiety due to an approaching examination. तो उस एंजाइटी से बचने के लिए या उसको मैनेज करने के लिए क्या चीजें की जा सकती हैं, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट अब समझ जाओ, एक्सेप्ट लिखा है तो नॉट मान लो, लीस्ट मान लो, और जहां लीस्ट, एक्सेप्ट, नॉट दिखे, कान खड़े करके एकदम थ्री इडियट वाले और ध्यान से answer करना है।
थिंकिंग too
Much about the result, ये है बिल्कुल बोन ऑफ कंटेंशन, ये प्रॉब्लमेटिक चीज है कि यदि आप चौबीसों घंटे ये सोचते रहेंगे कि परिणाम क्या होगा तो फिर आप एक्शन नहीं कर पाएंगे या आप एंजाइटी, डिप्रेशन, परेशानी में आएंगे ही, है ना।